ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। आपके घर में बार बार आपका नुकसान होता है, चाहे वो व्यापार को लेकर नुकसान हो रहा हो, चाहे धन को लेकर नुकसान हो रहा है, कहीं हमारे पैसे हैं निवेश करे हुए हैं वो पैसे नहीं मिल पा रहे, तो बार बार किसी भी तरह का नुकसान हो रहा है, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, शारीरिक रूप से हो, मानसिक रूप से हो, लेकिन हम बहुत नेगेटिव जा रहे हैं, बहुत माइनस जा रहे हैं कुछ वक्त से, कुछ बहुत दिनों से। अगर ऐसी परिस्थितियाँ बहुत दिनों से आपके जीवन में चल रही है तो आपको यह वीडियो पूरा देखकर अपनी इस पूरी परेशानी से आप बाहर आ सकते हैं। आपने बहुत प्रयोग करे होंगे, बहुत सारी चीज़ें की होगी, लेकिन कोई फ़ायदा आपको नहीं मिला होगा, पर आप इस वीडियो को देखकर अपना फ़ायदा आप करवा सकते हैं। जब ऐसी परिस्थितियाँ आती है तब पहला प्रश्न होता है कि किसी ने कुछ करवा रखा है। दूसरा प्रश्न ब्लैक मैजिक की तरफ जाता है, किसी ने काला जादू करवा के रखा है। तीसरा प्रश्न यह भी आता है कि किसी ने कुछ हमारा घर बांध दिया है या कुछ ने कुछ नेगेटिविटी करके रखी है, और इस तरह की चीज़ें हमारे दिमाग में आती है। और चौथा, बहुत से ज़्यादा तक ये बात कॉमन अपनी करते हैं कि हमारी तो किस्मत ही ख़राब है। जब इस तरह की बातें मन में आना शुरू हो जाए तो आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं ग्रहों के अकॉर्डिंग जिन चीज़ों को हम सही करके इस तरह की नेगेटिविटी से, इस तरह के नुकसान से बहुत आसानी से बाहर आ सकते हैं। यह बातें आपके साथ कोई साझा नहीं करता है, बहुत से कम जातकों को पता है, लेकिन उस वजह से उनकी परेशानियां बढ़ती ही जाती है। आपसे एक निवेदन है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से नहीं जुड़े तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहे हैं, आप आए व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस और शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहला जो आपको काम करना है, अपने घर के आसपास जो भी बजरंग बली का मंदिर हो वहाँ से बजरंग बली के मली लाना है। मली अर्थात जो सिंदूर होता है भगवान का, वो लाना है। एक कंडा ले, थोड़ा सा उपला ले, उसके ऊपर आग जलाए और उस मली की धूप अपने पूरे घर में ज़रूर दे दे। उस धूप को देने से, ऐसा काम पुरुष ही करें, महिलाएं ना करें। अगर किसी परिस्थिति में घर में पुरुष नहीं है तब महिलाएं कर सकती है, लेकिन पुरुष ही करें। ऐसा करने से घर में जितनी सारी नेगेटिव एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जी का सीधा सा तात्पर्य यहाँ पर समझे कि व्यक्ति, हम जो फील करते हैं एक नकारात्मकता, उससे, उस एनर्जी की मैं बात कर रहा हूँ। तो इस तरह की जो नेगेटिव एनर्जी से हमारा ऑरा पूरा नेगेटिविटी से भर चुका है, उस नेगेटिविटी से आपको बहुत हद तक छुटकारा मिलेगा। दूसरा प्राप्त आपको कदम करना है कि अपने घर में 24 घंटे महामृत्युंजय मंत्र जब अपने मोबाइल में चलाए या बाहर से ऑडियो टेप मिलता है वो ऑडियो टेप बजाना शुरू करें, यह काम आपको करना ही पड़ेगा। तीसरी जो बात है कि अगर घर के जितने भी सदस्य हैं वह सदस्य एक बार अपने जो कपड़े हैं वो वस्त्र दान कर दें, जो पुराने कपड़े उन्हें छोड़ दें, किसी बहती नदी में प्रवाहित कर दें। जितने भी सदस्य घर में 2 3 4 जो लोग हैं वो कर सके, या जो इसे करना चाहे, जिनका विश्वास हो वो ये करे, जिनका नहीं वो ना करे, कोई बात नहीं। तो आप ये कहेंगे कि घर में तो 5 लोग हैं तो 2 करना चाहते हैं, बाकी नहीं करना चाहते। आप अगर इंडिविजुअल भी तो आप स्वयं भी ये बात कर सकते हैं। अगला आपको ये मूल रूप से काम करना, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आपको सीताराम, भगवान राम का नाम ज़रूर लिखना है, क्योंकि जिस घर में सीताराम लिखा होता है वहाँ पर नौ ग्रहों की जितनी सारी नेगेटिविटी होती है उन प्रभाव से बहुत हद तक हम बच सकते हैं। अगला प्रयोग आपको करना है दो वक्त शिवालय। हम तमाम चीज़ें करते हैं लेकिन दो वक्त शिवालय नहीं जाते हैं, तो प्रॉपर मंदिर जाएं दो वक्त, सुबह और शाम। नहीं सुबह और शाम जा सके तो एक ही वक्त जाएं, लेकिन जाना ज़रूर शुरू करें। अगला जो आपको कार्य करना है कि अपने घर के आसपास पीपल का वृक्ष अवश्य रूप से आपको लगाना ही है। जब आप पीपल का वृक्ष लगाएंगे तो आपके जीवन में जितनी सारी नकारात्मकता है, जितनी सारी इस तरह की चीज़ें चल रही हैं, इनमें आपको बहुत छुटकारा मिलेगा। और ये सभी प्रयोगों में से आप जितने ज़्यादा कर सके उतनी अच्छी बात है। ज़रूरी नहीं कि आप सब करें, जो आपको उचित लगे वो ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव होगा। और यह प्रयोग जिन भी जातकों को मैंने बताए उन्हें बहुत फ़ायदा मिला, आपको भी ज़रूर मिलेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।